So our question is, the equation of a circle is given by x square plus y square is equal to a square. A यहाँ पर रेडियस है। If the equation is modified to change the origin other than 0 0, then find out the correct dimension of A and B in new equation. तो यहाँ तक तो आपको कुछ नहीं दिया, बस ये दिया कि ए रेडियस है, यानी उसका डायमेंशन एल होगा, ठीक है। तो ए और बी का इक्वेशन निकालना, डायमेंशन निकालना आपको इस इक्वेशन से, बस और कुछ नहीं है। और यहाँ पर ए की भी जरूरत नहीं है, बस आपको ये ध्यान रखना है कि जो यहाँ पर टी दिया हुआ है उसका डायमेंशन टी इनवर्स है। बात समझ में आ गई। चलिए अब ए और बी का डायमेंशन निकालते हैं। तो सीधी सी बात है बेटा, हमारा प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी क्या बोलता है, अगर दो फिजिकल क्वांटिटी है तो उन दोनों को हम ऐड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। कब? जब उन दोनों का डायमेंशन सेम हो। अब गड़बड़ ये होती है कि बच्चा सोचता है कि x माइनस एटी का होल स्क्वायर दे रखा है, तो यहाँ पर x का डायमेंशन एटी के डायमेंशन के बराबर होगा। अब वो जानबूझ के यहाँ स्क्वायर कर देता है, ये नहीं करना है आपको, सिर्फ ये देखना है कि दो प्लस माइनस किधर है, बात खत्म। X माइनस एटी है, अब ऊपर स्क्वायर हो या क्यूब हो आपको उससे कोई मतलब नहीं है। तो आपको ध्यान रखना है x माइनस एटी है तो x का dimension is equal to eighty का डायमेंशन। बात समझ में आ गई। यानी जो आपका a का डायमेंशन होगा वो हो जाएगा आपका x का डायमेंशन डिवाइड बाई t का डायमेंशन, ठीक है। अब x क्या है बेटा आपका डिस्टेंस है, तो ये तो हो गया L, t का डायमेंशन बेटा टी इनवर्स दे रखा है, तो ये हो जाएगा टी इनवर्स, और टी इनवर्स ऊपर गया तो क्या हो जाएगा आपका एल टी, यानी ए का डायमेंशन तो कितना आ गया आपका एल टी, इसमें तो कोई डाउट नहीं होगा। अब बी का डायमेंशन निकालना है तो यहाँ पर वापस वही सीन दे रखा है, तो भैया उसको थोड़ी करना है अपन को, तो वाई का डायमेंशन आपका टी का डायमेंशन डिवाइड बाई बी का डायमेंशन, स्क्वायर स्क्वायर को रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो बी का जो डायमेंशन होगा बेटा वो आ जाएगा आपका टी का डायमेंशन डिवाइड बाई वाई का डायमेंशन। वाई भी क्या है, डिस्टेंस है, और टी क्या है बेटा आपका टी इनवर्स है, ये तो भूल मत जाना। और वाई का डायमेंशन एल, एल ऊपर गया तो क्या आ जाएगा आपका एल इनवर्स टी इनवर्स। तो ये हो जाएगा आपका ए और बी का डायमेंशन, ए का डायमेंशन एल टी, बी का dimension L minus T minus one, ठीक है।